आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार अफगानी अंडा करी मसाला। आप इस तरह से एक बार बना के खाएंगे तो बार बार बनाएंगे। वीडियो एकदम छोटा है, स्किप मत करिए। यहाँ पर मैंने 7 बॉयल अंडे ले लिया है। अंडों को थोड़ा सा फॉर्क से इस तरह से छेद कर देंगे। इस तरह से छेद करने से जब अंडों को हम फ्राई करेंगे तो छींटे नहीं आएगा। एक पैन में हम लेंगे 1 चम्मच ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। थोड़ी सी नमक डालेंगे और इसमें सारे अंडे डाल देंगे। अंडों को हम फ्राई कर लेंगे। अंडों में अच्छा कलर लाने के लिए हम इसमें डालेंगे 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर और 1/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अच्छे से इस तरह से मिला लेना है। इस समय गैस को हमें एकदम कम रखना है। तो अंडा फ्राई हो गया है, इसे साइड कर देंगे और नेक्स्ट स्टेप पे चलेंगे। फिर से हम एक पैन लेंगे और इस पैन में हम डालेंगे 1 बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे प्याज। मैंने यहाँ पर 2 मीडियम साइज के प्याज को राफली चॉप कर लिया। साथ में डालेंगे 5 से 6 हरी मिर्च, 3 टुकड़ा अदरक, 5-6 लहसुन की कली, 10 से 12 काजू। अब इसे मीडियम फ्लेम पर 2 से 3 मिनट भून लेना है, जब तक कि ना प्याज का पूरा लच्छा अलग अलग हो जाए। तो देखिए प्याज थोड़ा सा पिंक हो गया है और 2 से 3 मिनट इसे भून लिया है। अब हम इसमें हाफ कप पानी ऐड करेंगे और लो मीडियम फ्लेम पर ढक के 5-7 मिनट के लिए पकने देंगे। 5-7 मिनट के बाद ढक्कन को हटाएंगे और ये जो मसाला है इसे हम साइड कर देंगे और ठंडा होने के बाद हम इसे ग्राइंडिंग जार में ले लेंगे। ये मसाला डालने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे 1 मुट्ठी भर के डंठल के साथ में हरा धनिया पत्ता। जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे स्मूथली पीस लेंगे। तो देखिए मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से पीस गया। अब हम इसका ग्रेवी बनाएंगे। तो इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच ऑयल। इसमें हम डालेंगे 3 हरी इलायची, 5-6 लौंग और 1 टुकड़ा दालचीनी। इसे थोड़ा चटकने देंगे। फिर हम इसमें जो मसाला पेस्ट किया था सारा मसाला इसमें डाल देंगे और थोड़ी देर हम इसे भून लेंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पर रख के इसे 3 से 4 मिनट तक हमें अच्छे से भून लेना है। 3-4 मिनट के बाद कुछ पाउडर मसाला ऐड करेंगे। 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, छोटा 1 चम्मच भुनी हुई जीरा पाउडर, हाफ चम्मच काली मिर्च का पाउडर, हाफ चम्मच गरम मसाला पाउडर, नमक हम डालेंगे स्वाद के अनुसार। फिर से सारी चीज़ों को हमें मसाला के साथ में अच्छी तरह मिला लेना है। तो देखिए मसाला में जितना भी पानी है वो सूख गया है। अब हम गैस को एकदम कम कर देंगे या तो आप गैस को बंद कर दें। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप फेटी हुई दही और 1 चम्मच रोस्टेड कसूरी मेथी। इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। दही डालने के बाद हमें फटाफट मिला लेना है, वरना दही फट सकते हैं।
अच्छी तरह हमने इसे मिला लिया है। अब हम गैस को फिर से लो फ्लेम कर देंगे और मसाला को ढक के 5-7 मिनट के लिए पकने देंगे, जब तक कि ना ऑयल बाहर निकल कर आए। 5-7 मिनट के बाद देखिए ऑयल एकदम से ऊपर आ गया है और हमारा मसाला भी बहुत ही अच्छे से पक गया है। अब हम फिर से गैस को लो फ्लेम कर देंगे और इसमें हम ऐड करेंगे हाफ कप फेटी हुई फ्रेश क्रीम। क्रीम डालने के बाद हम इसे ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे, बस मसाला के साथ में हमें अच्छी तरह मिला लेना है। अफगानी anda curry थोड़ा क्रीमी होता है और ग्रेवी पतला नहीं होता, तो यहाँ पर हम हाफ कप पानी ऐड करेंगे। आपको अगर थोड़ा और पतली चाहिए तो आप थोड़ी सी पानी और ऐड कर सकते हो। पानी हाफ कप हमने ऐड किया है। इसे अच्छे से मिला लेंगे और बॉयल आने देंगे। जैसे ही बॉयल आ जाए हम इसमें अंडा डाल देंगे और अंडों को डालने के बाद 2 से 3 मिनट ग्रेवी के साथ में इसे कुक करेंगे। बहुत देर तक इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए हमने इसे 2-3 मिनट पका लिया है और हमारा बेहद स्वादिष्ट anda curry बनके तैयार हो गया है। अफगानी anda curry एक बार इस तरह से बनाकर खा के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। चाहे आप इसे रोटी, पराठा, चपाती या पुलाव के साथ में खा सकते हो। बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही शॉर्ट टाइम में मैंने आपको बताया है। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नए रेसिपी के साथ।